Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग, एक इंपॉर्टेंट और एक बहुत ही दमदार वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे भारत की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील हम सबकी चहेती Nazia Elahi Khan जी का दमदार और बेबाक इंटरव्यू। जी हाँ, वही Nazia khan जिनके खिलाफ हमारे देश में आजकल सर तन से जुदा के नारे लग रहे हैं और वो इंटरव्यू देंगी भारत के पूर्व आईएएस संजय दीक्षित साहब को, जिनका आजकल बहुत ही जबरदस्त एक यूट्यूब चैनल भी है जिसका नाम है जयपुर डायलॉग्स। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंपॉर्टेंट और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
नाज़िया जी को भी अभी सर तन से जुदा वाली प्रोटेस्ट का सामना करना पड़ा था। तो नाज़िया जी, वैसे तो थोड़ा संक्षिप्त में बताएं, उसके बाद फिर हम ये चर्चा करेंगे कि भाई जो इसकी रूट में है उसका इलाज कैसे होगा। जी, तो क्या हुआ आपके साथ सर तन से जुदा वाला मामला कैसे हो गया?
कावड़ यात्रा को लेकर के दिल्ली अ, सुप्रीम कोर्ट के बाहर में मैंने एक स्टेटमेंट दिया था और उसके बाद फिर उत्तर प्रदेश में मेरी एक मीटिंग थी, तो उस दौरान एक न्यूज़ गैलरी बोल करके एक चैनल अ, यूट्यूब चैनल है, तो उन लोगों ने मुझसे ऐसे ही चलते-चलते एक स्टेटमेंट ले लिया था कावड़ यात्रा पर। तो उन्होंने कहा था कि मुस्लिम जो है वो अपना नाम नहीं बताना चाह रहे हैं और तो मैंने कहा नहीं बताना चाह रहे तो अब हिंदू भी मुसलमानों के नाम पर अपना शॉप जो है वो रखना स्टार्ट कर दें। तो उसी पे मैंने 2-4 मिसालें दे दी थी। अब उसके बाद तो उफ, मतलब डेढ़ महीना तो किसी को कुछ परवाह ही नहीं थी, डेढ़ महीना कोई प्रॉब्लम नहीं था। और डेढ़ महीने के बाद जैसे ही मैंने आरजीकर हॉस्पिटल पर
हम्म।
तथ्य और सत्य खोलना स्टार्ट किया, जैसे ही मैंने आरजीकर हॉस्पिटल की डॉक्टर बेटी के लिए एक मिचल में अ, मैं अ, पार्टिसिपेट करने लगी, हाई कोर्ट से जो मिचल निकली थी उसमें मैंने पार्टिसिपेट किया, अपनी वॉइस को रेज किया, बस वहां से ही स्टार्ट हुआ कि ये गुस्ताखे रसूल की है। भाई मैं आरजीकर डॉक्टर बिटिया के लिए मैं इंसाफ मांग रही हूँ, मैं अपनी आवाज बुलंद कर रही हूँ, मैं बंगाल के सारे चैनल्स पर मैं अपनी बात को रख रही हूँ, तो इसमें सर तन से जुदा कैसे हो सकता है? पर उसको कंबाइंड किया गया ये कह करके कि नहीं तुमने फला फला महीने में फला फला दिन में तुमने दिल्ली में और उत्तर प्रदेश में तुमने कावड़ यात्रा पर मुसलमानों का नाम लिया था, इसीलिए। उसके बाद फिर इसी आरजीकर हॉस्पिटल के मामले को लेकर के
तो क्या किसी, किसी भी मुसलमान का नाम लेने से गुस्ताखी हो जाती है, गुस्ताखे रसूल हो जाता है बंदा?
नहीं, अब ये कंसेप्ट थोड़ा सा चेंज हुआ है संजीव जी। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये कंसेप्ट कैसे चेंज हुआ है।
हम्म।
पहले था गुस्ताखे रसूल की सजा सरतन से जुदा, उसके बाद फिर हालिया में हमने देखा गुस्ताखे बीफ की सजा जेल की सजा, उसके बाद फिर हम हमने देख लिया है कि मुसलमान बलात्कारियों का नाम लेने की सजा सरतन से जुदा।
हम्म।
और ये मैं लास्ट वाला इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि इंडिया टीवी न्यूज का एक रोड शो हो रहा था बंगाल में आरजीकर डॉक्टर बिटिया के लिए, उसमें मैंने पार्टिसिपेट किया था और टीएमसी की महिला नेत्री आई थी, जिसमें मैंने कहा कि डॉक्टर बिटिया के रेप के बाद और मर्डर के बाद भी तो और भी बहुत सारे रेप हुए हैं। मोहम्मद खैबर ने आठ साल की हिंदू बच्ची का रेप किया, मोहम्मद अवेस ओवैस ने एक बारह साल की मुस्लिम बच्ची का रेप करके उसको प्रेग्नेंट करके वो भाग गया। तो ऐसे लोगों को फांसी क्यों नहीं मिल रही है? ऐसे लोगों को भी फांसी मिलनी चाहिए। अब वो मुस्लिम महिला नेत्री जो विवेक गुप्ता जोड़ासांको असेंबली के विधायक की बहुत करीबी महिला है, नेत्री हैं, उन्होंने एक प्रोपेगेंडा स्टार्ट किया कि नाजिया मोहम्मद खैबर बलात्कारी कैसे बोल सकती है, मोहम्मद ओवैस बलात्कारी कैसे बोल सकती है, नासिर खान बलात्कारी कैसे बोल सकती है।
ओ <laughs> ये तो
मतलब मुसलमान अगर बलात्कार करेगा तो मुझे उसका नाम नहीं लेना है और मुझे ये भी नहीं कह, कहना है कि उस मुसलमान ने बलात्कार किया, मुझे सिर्फ कहना है कि बलात्कार हुआ, इसके अलावा ना ही उसका रिलीजन बताना है और ना ही उसका नाम लेना है। ये ये मेरे ऊपर प्रेशर बनाया गया। अब अब आती है बात कि सबसे ज्यादा ममता बनर्जी ने बिल्किस बानो के लिए आवाज उठाई थी, तो कंबाइंडली बिल्कुल मैंने आवाज उठाया कि बिल्किस बानो का आरोपी तो जेल की हिरासत में है भैया, और वो बाहर निकला, किसने फूल माला पहनाया किसने नहीं पहनाया, तुम लोगों को चाहिए तो पूरी दुनिया के मुसलमान मिल करके उसके उसके ऊपर भी कार्रवाई करो। लेकिन पश्चिम बंगाल में नासिर खान सूजन जॉर्डन का बलात्कार करता है अपने छोटे भाई के साथ, उसके बाद फिर पुलिस उसको डिटेन करके लेकर आती है दुबई से, और उसके बाद वो नौ नौ साल में बाहर आ जाता है और वेस्टर्न जैसे फाइव स्टार होटल में शादी करता है, और सारे मुसलमान उस बलात्कारी की शादी में अपनी जवान बहू बेटियों को सजा करके लेकर जाते हैं और उस बलात्कारी की शादी का बिरयानी खाते हैं। अब ये बात भी बुरी लग गई टीएमसी की मुस्लिम महिला नेत्री को कि मैंने नासिर खान को बलात्कारी क्यों बोला, मुझे नहीं बोलना है। नासिर खान बलात्कार किया है लेकिन वो मुस्लिम कम्युनिटी का बहुत इज्जतदार आदमी है, वो फाइव स्टार होटल में शादी कर सकता है और मुसलमान जवान जवान बेटियां जा सकती हैं उस बलात्कारी की शादी में, पर मुझे नहीं बोलना है। ये है कि मुसलमान बलात्कार करेगा तो नाजिया अगर बोलेगी तो वो गुस्ताखे रसूल हो जाएगा, वो इस्लाम का विरोध हो जाएगा। मुसलमान लव जिहाद करे, मुसलमान वोट जिहाद करे, मुसलमान थूक जिहाद करे, मुसलमान जूस में मूत मिला करके दे, मुसलमान लैंड जिहाद करे, मुसलमान गला रेतो जिहाद करे, मुसलमान मोलेस्टेशन करो जिहाद करे, मुसलमान गाली गलोच करो जिहाद करे, लेकिन Nazia Elahi Khan को उस बात को सामने में कैमरा के नहीं बोलना है, चुप रहना है।
ये मेरे ऊपर प्रेशर पश्चिम बंगाल में मुसलमान नेता मंत्री और मुसलमान महिला नेत्रियों ने बनाया हुआ है। अब आती है दूसरी बात कि ये जो विवेक गुप्ता एमएलए हैं, इन्होंने चार पांच महीने पहले इसी सूफिया खान से मुझे बुलवाया था अपने ऑफिस में मिलने के लिए हिंदी एकेडमी में। मैंने जा करके चिल्ला चिल्ली किया कि तूने क्या मुझे सूफिया खान समझ के रखा है जो तेरे बगल में बैठी रहूंगी मैं, मैं क्यों आऊं तुझसे मिलने के लिए, तू है कौन, विधायक होगा अपने घर में होगा, मुझे तेरी जरूरत नहीं है। वो सारे लोग ने वहां पर देख लिया। अब उसने क्यों बुलवाया था ये वजह जानना बहुत जरूरी है। मैंने तकरीबन 18 केसेस कैलकाटा हाईकोर्ट में किए थे कि विवेक गुप्ता की जोड़ासाकू असेंबली में सबसे ज्यादा इलीगल कंस्ट्रक्शन हो रहे हैं, अवैध निर्माण हो रहे हैं, सबसे ज्यादा।
जी। जी।
अब उसी को खुन्नस में लेकर के ये सारा इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर, जैसे कन्हैया का गला रेता गया, जैसे हिंदू बहु बेटियों का बलात्कार किया जाता है, बस इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर मुझे भी बलि का बकरा बनाया गया। और जो सिनेरियो, जो दृश्य मैंने देखा है, अगर कोई सॉफ्ट हार्टेड लड़की होती तो शायद उसका हार्ट अटैक हो जाता, क्योंकि मेरे घर से लेकर के पुलिस स्टेशन से लेकर के अलीपुर कोर्ट तक में लाखों मुसलमान और हिजाबन और जिहादन और कैंची तक लेकर के वो लोग आए थे, कैंची, छुरी, चापड़, बंदूक वो कोर्ट के प्रीमाइसेस में लेकर आए थे। कोर्ट के प्रीमाइसेस में वो लोग वो लोग नारा लगा रहे थे कि अगर कोर्ट ने इसको बेल दे दिया तो पूरे कोर्ट को आग लगा देंगे, अगर कोर्ट ने इसको बेल दिया तो इसको मार के हम लोग भी मर जाएंगे।
बड़ा जबरदस्त जज्बा है, इसीलिए कहते हैं कि साहब जज्बे वाली कौम है मुसलमान की।
बड़ा जबरदस्त। और इसमें अहम भूमिका अगर किसी ने निभाया है तो टीएमसी के विधायक हैं हुमायूं कबीर, जो एक्स आईपीएस ऑफिसर भी हैं, उनके बगल में बैठ करके लोगों ने नाराबाजी किया कि उसको उसको आग लगा के हमको मरना होगा, हम भी मर जाएंगे, लेकिन उसको तो हम मार डालेंगे। ये एक्स आईपीएस ऑफिसर टीएमसी विधायक हुमायूं कबीर के साथ बैठ करके किया गया। और पीछे से पूरा चाल खेला है फरहाद हकीम, जो ममता बनर्जी का लाडला मंत्री और कलकत्ता का मेयर है, जिस जिसने 2021 में पाकिस्तान के the don newspaper के जर्नलिस्ट को बंगाल में कहा था कि कोलकाता मिनी पाकिस्तान है। तो मेरी जुबान को बंद करने के लिए ये पूरी एक टीम बनी है पश्चिम बंगाल में, और इस टीम के मार्फत या तो मेरा मर्डर किया जाएगा, और उस दिन तो मतलब मॉब लिंचिंग का पूरा दृश्य मुझे दिख ही गया था, जो मैंने काफी फोटोज मैंने share भी किए हैं, कुछ वीडियोस भी मैंने share किए हैं।
ये तो इसका जो ये जो मॉब लिंचिंग का प्रयास हुआ है, इसके खिलाफ आपने कंप्लेंट नहीं करी?
हाँ हाँ बिल्कुल, वही मैटर तो मेरा लिस्टेड है ना।
अच्छा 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 अच्छा। तो अब तो जो
मतलब यहाँ पर क्या हो गया है संजय जी, यहाँ पर क्या हो गया है मेरे लिए पश्चिम बंगाल में कि जिस थाना में ये लोग जाते हैं एक एफआईआर कर देते हैं। अभी जैसे न्यू मार्केट थाना में मेरे लिए एक एफआईआर हुआ है जिसकी नोटिस मुझे आई है मेल के द्वारा।
हाँ।
आपने ट्विटर पर कहा है कि हिंदुओं अपने आप को सेव करो, नहीं तो जो बांग्लादेश में हो रहा है हिंदू बहन बेटियों के साथ वो यहाँ भी स्टार्ट हो जाएगा, और या तो सेव करो और या तो फिर अपने अपने आप को भी तैयार कर लो। अब उसके लिए भी मेरे पास नोटिस आ गया है कि आपने क्यों ऐसा बोला, आपने हिंदुओं को क्यों अप, मतलब सशक्त होने के लिए बोला है, आपने क्यों हिंदुओं को बोला है कि तुम लोग भी रेडी हो जाओ।
तो सेल्फ डिफेंस तो राइट है, आईपीसी में भी दिया हुआ है।
अब फिर ये ये फिर कोर्ट में झाड़ खाएंगे, ये फिर कोर्ट में झाड़ खाएंगे। लेकिन वो जो ये थोड़ा सा सिनेरियो जो होता है ना, ये इनको अंदर से सुकून देता है कि हम घर में पचास ऑफिसर मिलकर चले गए हैं और डीएसएलआर कैमरा लेकर के गए हैं और इसको कह रहे हैं चलिए हम आपको आ, आए हैं अरेस्ट करने के लिए, चलिए साइन कीजिए, चलिए वैन में बैठिए, चलिए गाड़ी में बैठिए। तो वो जो ये लोग सोचते हैं कि नाजिया को इंसल्ट किए हैं, इससे इनके दिल में और यहाँ के टीएमसी चाटुकारता चप्पल चाटने वाले लोगों के दिमाग में लगता है कि हमने बहुत अच्छा काम कर लिया। अभी देखिए ना, टाला पुलिस स्टेशन का ऑफिसर इंचार्ज आरजीकर डॉक्टर बिटिया के रेप एंड मर्डर केस में अरेस्ट हुआ है, ऑफिसर इंचार्ज अरेस्ट हुआ है। तो ये तो रोज हाई कोर्ट से और लोअर कोर्ट से झाड़ सुनते हैं, लेकिन क्या किया जाए, चप्पल तो चाटना पड़ेगा।
दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Nazia khan जी और संजय दीक्षित साहब का ये पूरा डिस्कशन आपको काफ़ी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और share जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को subscribe कर दें ताकि हम आपके से लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी ज़बरदस्त, दमदार और नॉलेजेबल वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।